हाय एवरीवन, स्टार्ट करते हैं आज के एडिटोरियल को, जिसका नाम है, जिसका शीर्षक है चेंज ऑफ गार्ड्स। स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो please hit the subscribe button and also join our Telegram channel, जहां पर मैं आपको इस एडिटोरियल की पीडीएफ भी शेयर कर दूंगा, तो वहां आप खुद अपने हिसाब से भी इस एडिटोरियल को रीड कर सकते हो। दूसरी बात, अगर आप किसी भी प्रकार का unacademy पर सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो आप कूपन कोड यूज़ कर सकते हो, S H R I N A T H ten coupon code use करके जो भी मैक्सिमम डिस्काउंट होगा उसे आप अवेल कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं चेंज ऑफ गार्ड। आपको हाल ही में मालूम होगा कि त्रिपुरा के नए सीएम बनाए गए हैं। कहाँ किस पार्टी का रूल है वहाँ पर त्रिपुरा के अंदर, तो वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी का रूल है। और अभी हाल ही में बिप्लब कुमार देव को हटाकर मानिक शाह को एक एज ए चीफ मिनिस्टर घोषित किया है। क्यों किया है? क्योंकि आपने देखा ही होगा अगले नौ महीनों बाद त्रिपुरा के अंदर चुनाव है, कुछ राज्यों में चुनाव है जिसमें त्रिपुरा भी शामिल है। तो त्रिपुरा में कहीं ना कहीं बिप्लब कुमार देव के प्रति थोड़ी सी गुस्सा और ये सब चीज़ें बढ़ रही थी। उन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए जैसे बीजेपी ने उत्तराखंड में किया, जैसे बीजेपी ने कर्नाटका में किया, उसी रो में चलते हुए जैसे बीजेपी ने आसाम में भी इसी टाइप से किया था, तो उसी रो में चलते हुए बीजेपी ने त्रिपुरा में भी यही कर दिया। क्यों किया, क्या किया, इन सब चीज़ों के कारण हम जानने के लिए इस एडिटोरियल को कवर करते हैं। चेंज ऑफ गार्ड का मतलब आप बहुत हद तक समझ गए होंगे। The BJP course correction Tripura is evidence of attempt to widen the leadership pool. तो यहाँ पर बीजेपी इस प्रकार का कोर्स करेक्शन कर रही है, इससे स्पष्ट जाहिर होता है कि widen the leadership pool, leadership के बीच में एक बहुत दूरियाँ बढ़ रही हैं, कहीं ना कहीं इस चीज़ का ये प्रमाण है। इन एन एब्रप्ट, एब्रप्ट मतलब होता है आकस्मिक। So in an abrupt move few had anticipated the Bharatiya Janata Party replace Biplab Kumar Deb with Manik Saha as a chief minister of Tripura, a north eastern state that the party had wrested from the left in 2018। तो एक आकस्मिक मूव जो चला गया उस वो एंटिसिपेटेड था, मतलब पहले से अनुमानित था कई लोगों के द्वारा। क्या अनुमानित था कि भारतीय जनता पार्टी बिप्लब कुमार देव को अलग करेगी और मानिक शाह को चीफ मिनिस्टर घोषित करेगी, और वही भारतीय जनता पार्टी ने किया भी, जो कि नॉर्थ ईस्ट का रीजन है, त्रिपुरा का नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है, जिसे बीजेपी ने 2018 में लेफ्ट समर्थित जो पार्टियां हैं उनसे छीना था। और त्रिपुरा कई सालों तक, कई दशकों तक लेफ्ट का क्या रहा है, गढ़ रहा है। उसके बाद बीजेपी ने उनको वहाँ पर हराया और ख़ुद अपनी सत्ता हासिल की। तो ये ये एक बहुत ही बड़ा एक आइडियोलॉजिकल मूव था, क्योंकि आपको मालूम होगा लेफ्ट एक वामपंथी विचारधारा वाला गुट है और बीजेपी एक दक्षिणपंथी गुट विचारधारा वाला गुट है। तो यहाँ पर ये चीज़ बड़ी देखने वाली बात है कि कैसे बीजेपी ने लेफ्ट को हराया और एक अपनी विक्ट्री वहाँ पर ज़ाहिर की। Mister Saha's rise in BJP that he joined 2016 after quitting the Congress. तो यहाँ पर मिस्टर साहा के बारे में अगर बात की जाए तो 2016 में ही इन्होंने बीजेपी को ज्वाइन किया था, कांग्रेस से अलग होकर बीजेपी को ज्वाइन किया था। Has been dramatic and largely owe it Mister Deb. तो यहाँ पर जो साहा जी हैं ये बड़ा ड्रामेटिक है इनका सामने आना, and he largely owe it to Mister Deb. और यहाँ पर इसके लिए मिस्टर देव को धन्यवाद करना चाहिए इनके लिए। The outgoing CM threw his weight behind Mister Saha who had succeeded him as a president of BJP state unit also. तो यहाँ पर अगर बात करें कि जो मिस्टर साहा हैं who had succeeded him, तो यहाँ पर जब वहाँ के जो प्रदेश अध्यक्ष होते हैं बीजेपी के, तो मिस्टर साहा को जब बनाया गया उसके पीछे कहीं ना कहीं जो मिस्टर बिप्लब कुमार देव हैं उन्हीं का हाथ था या उनका सपोर्ट था। Public disapproval and rebellion within the BJP. तो पब्लिक डिसअप्रूवल किस किन का, विप्लव देव का, विप्लव कुमार देव जो वर्तमान थे, वर्तमान में मुख्यमंत्री थे उनका, और रिबेलियन विद इन द पार्टी मतलब विधायकों का विपरीत हो जाना। बीजेपी कॉर्नर मिस्टर देव, तो बीजेपी ने मिस्टर देव से क्या कर लिया, कॉर्नर कर दिया, नहीं तो मिस्टर देव को बीजेपी बनाए रखती CM. And he was forced to make way of Mister Saha inherited at least part of his predecessor baggage. तो यहाँ पर उन्होंने ही फिर क्या किया, एक रास्ता तय किया कि भाई मिस्टर साहा के लिए बना दिया जाए। उन्होंने वहाँ पर भी सपोर्ट किया था और यहाँ पर भी सपोर्ट कर कर दिया है। कर्नाटक में भी आपने देखा होगा कि जो येदियुरप्पा के लिए हटाया गया था कर्नाटक के तत्कालीन मुख्यमंत्री को, तो उन्होंने ही जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं उनके लिए सजेस्ट किया था, जो कि कहीं ना कहीं उनके रिश्तेदार भी किस मामले में है सो वो लगते हैं। तो इसी प्रकार यहाँ पर भी हुआ। तो कोई भी पार्टी में जो हायर पोजीशन पर रहता है कहीं ना कहीं उसका प्रभुत्व रहता ही है। हमने लास्ट एडिटोरियल में फिलीपींस का भी उदाहरण लिया था, जिसमें नए राष्ट्रपति जो चुने गए उन्हें कहीं ना कहीं जो पुराने राष्ट्रपति हैं उनका भी समर्थन था। तो वही केस यहाँ पर भी है। Inherited at least part of his predecessor baggage. A couple of BJP MLA have publicly expressed their unhappiness with the choice. तो यहाँ पर इस चीज़ को लेकर कुछ एमएलए, जिनमें से दो एमएलए दो एमएलए मतलब दो विधायकों ने तो स्पष्ट रूप से पब्लिकली एक्सप्रेस कर दिया इसको कि भाई आपने मिस्टर साहा को क्यों मुख्यमंत्री बनाया। Until put the party house in order, quickly establishes credential independent of Mr. Dev and improve public perception about the state government, the new CM will remain on tender hooks.
तो यहाँ पर जब तक पार्टी जो है अभी क्यों उनका विरोध क्यों हो रहा है, क्योंकि उन पर कहीं ना कहीं इसी प्रकार का आरोप लग रहे हैं या एक प्रकार से एक परसेप्शन बना हुआ है विधायकों के मन में कि भाई ये जो वर्तमान जो मिस्टर शाह हैं वो किसके समर्थक हैं, वो समर्थक हैं विप्लव कुमार देव के। और ये परसेप्शन जब तक बना रहेगा तब तक उनका विरोध होता रहेगा। तो कर, करना क्या पड़ेगा कि पार्टी हाउस को तुरंत ही उनकी इस्टेब्लिश करनी पड़ेगी उनकी क्रेडेंशियल, और ये बताना पड़ेगा कि वो इंडिपेंडेंट हैं किससे, मिस्टर देव से, and improve the public perception about the state government. और साथ ही साथ पब्लिक को भी उनके प्रति आश्वस्त करना पड़ेगा और पब्लिक को ये बताना होगा कि मिस्टर साहा जो हैं वो एक अच्छे मुख्यमंत्री हैं या अच्छे मुख्यमंत्री साबित होंगे। तो एक प्रकार से क्या हो जाता है कि जब कोई मुख्यमंत्री भले ही उसकी अंदरूनी या विधायकों में उसकी ना बनती हो, लेकिन अगर वो चुनाव जिता देता है, जैसे कि उत्तराखंड में हमें देखने को मिला है, तो फिर वो क्या होता है, उसकी स्वीकार्यता भी बढ़ जाती है विधायकों के अंदर भी। तो यही होता है जब भी कहीं पर भी किसी भी राज्य में चाहे कोई भी पार्टी हो, जब सीएम बदलती है तो उसमें कई चेहरे सामने आते हैं, कई पावरफुल लोग सामने आते हैं, लेकिन अंतोगत पर स्वीकार उसे ही किया जाता है जो चुनाव जिता देता है। उसको इस टाइप से माना जाता है कि उसे जनता ने स्वीकार कर लिया है। तो यहाँ पर भी यही चीज़ है कि पार्टी को आगे आकर उनके पक्ष में और इस प्रकार का भाव या इस प्रकार का परसेप्शन विधायकों में भी डालना होगा कि भाई वो मिस्टर विप्लव कुमार देव के करीबी नहीं है। तब तक अगर जब तक ये सब चीज़ें नहीं होती तब तक CM will remain on tender हो, तब तक मतलब उसी एक प्रकार से होल्ड पर हैं ये सीएम और इनकी प्रतिष्ठा। In Uttarakhand the BJP change the CM thrice ahead of assembly election earlier this year. अगर हम उत्तराखंड की बात करें तो चुनाव से पहले बीजेपी ने तीन बार सीएम बदले, जिनमें से लास्ट जो थे वो आपके कौन थे, पुष्कर सिंह धामी थे। The Tripura assembly election are nine month away and change of guard indicate the party's assessment that course correction was required. तो यहाँ पर नौ महीने बाद जैसे कि त्रिपुरा के इलेक्शन है और इस प्रकार से बीजेपी का मूव चलना कि अपना सीएम ही बदल देना, तो यहाँ पर यही डिसाइड, ये निर्धारित करता है, ये इंडिकेट करता है कि पार्टी का असेसमेंट, पार्टी के असेसमेंट में कोर्ट कोर्स करेक्शन रिक्वायर्ड था, मतलब जो लीडरशिप है उसमें करेक्शन की गुंजाइश थी और यही कारण है कि बीजेपी ने ये किया भी। Mister Deb is six minister to be replaced by BJP in recent time. अगर मिस्टर देव की बात करें तो ये छठवें सीएम है जिनको रिप्लेस किया गया है बीजेपी ने, सभी राज्यों का मिला के, नॉट अकेला त्रिपुरा की बात कर रहा हूँ। फॉलोइंग सर्बानंद सोनोवाल को आसाम में रिप्लेस किया हिमंत बिस्वा सरमा के द्वारा, बी एस येदियुरप्पा को कर्नाटक में रिप्लेस किया, त्रिवेंद्र सिंह रावत को और फिर तीरथ सिंह रावत को उत्तराखंड में रिप्लेस किया। क्विक सक्सेशन था ये तो क्विक सक्सेशन मतलब तुरंत ही त्रिवेंद्र सिंह रावत रावत से तीरथ सिंह रावत को बनाया और तीरथ सिंह रावत से मुश्किल से एक या दो महीने बाद पुष्कर सिंह धामी को बना दिया। एंड विजय रूपाणी गुजरात। और विजय रूपाणी तो भैया गुजरात में तो इन्होंने क्या किया, पूरे की पूरी मंत्रिमंडल ही बदल दी। मुख्यमंत्री तो बदला तो बदला, पूरा का पूरा मंत्रिमंडल ही बदल दिया। The BJP take all election very seriously. तो इससे ये निर्धारित हो, ये इंडिकेट होता है कि बीजेपी हर एक इलेक्शन को बहुत ही सीरियसली लेती है, बट त्रिपुरा इन स्पेशल। लेकिन त्रिपुरा की बात करें तो ये एक स्पेशल केस है। The state was a bastion of left front. Bastion मतलब होता है आपका किला या बुर्ज। Of the left front for decade until the BJP won last assembly election, signifying a unique ideological victory. तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो जो त्रिपुरा स्टेट था वो लेफ्ट का एक गढ़ बना हुआ था पिछले कई दशकों से, लेकिन बीजेपी ने 2018 में लेफ्ट को हरा दिया और इससे एक सिग्निफिकेंटली यूनिक आइडियोलॉजिकल विक्ट्री हुई, क्योंकि आपको मालूम होगा लेफ्ट क्या है वामपंथी और बीजेपी क्या है दक्षिणपंथी। तो एक जस्ट अपोजिट विचारधाराओं की जीत हुई। Since then party has been wobbling. Two sitting MLA Sudip Roy Barman and Ashish Kumar Saha left the party in February to join Congress. और उसी समय से दो मतलब कहीं ना कहीं पार्टी के अंदर उठापटक चल रही थी, उसका परिणाम ये हुआ कि फरवरी के अंदर दो एमएलए सुदीप राय बर्मन एंड आशीष कुमार साहा जिन्होंने जाकर कांग्रेस ज्वाइन कर ली, पोटेंशियली इंडिकेटिंग न्यू चर्निंग। और इससे कहीं ना कहीं ये दिखाई देता है कि एक नई मतलब नई उठापटक या नई प्रकार की व्यवस्था वहाँ पर होने वाली है चुनाव आने के साथ। हो सकता है कई और एमएलए इस्तीफा दें या कई दूसरे पार्टी के एमएलए ज्वाइन कर लें। तो ये तो नॉर्मल सी बात है, जब भी चुनाव होता है तो होना स्टार्ट हो ही जाता है, तो ये भी उसी टाइप से हमें देखना चाहिए। तो यहाँ देखने वाली बात है कि यहाँ बीजेपी अगले चुनाव में जो हार है उसको अफोर्ड नहीं करना चाहती। क्यों नहीं करना चाहती? क्योंकि defeat next year could have ripple effect in the other state. क्योंकि अगर त्रिपुरा में वहाँ पर कहीं डिफीट होती है तो उसका जो इफेक्ट है वो कहीं ना कहीं दूसरे राज्यों में भी देखने को मिलेगा। और बीजेपी बिल्कुल नहीं चाहती, मतलब दूसरे किन राज्यों में, मोस्टली नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में होता है ना कि त्रिपुरा में बीजेपी हार गई तो यहाँ पर भी हार जाएगी, या विपक्षी लोग इस प्रकार का मंतव्य बनाते हैं या इस प्रकार का परसेप्शन पब्लिक में बनवाते हैं कि जिससे उनका फेवर हो, बीजेपी वहाँ पर हार जाए। और कम जनसंख्या है, ज़्यादा कोई जनसंख्या है नहीं, दो मिनट में पर पब्लिक परसेप्शन अगर चेंज हुआ तो कोई भी पार्टी बाहर और कोई भी पार्टी अंदर हो जाती है। तो यही चीज़ है कि defeat next year could have ripple effect. अगर त्रिपुरा में next year Bharatiya Janata party हारती है तो उसका रिपल इफेक्ट नॉर्थ ईस्ट के और दूसरे राज्यों में देखने को मिलेगा, particularly in the north east and the party want to avoid that any cost. और यही कारण है कि पार्टी इस सब चीज़ों को अवॉइड करना चाहती है।
आपने देखा भी होगा किसान आंदोलन के बाद कैसे यूपी के चुनाव के लिए सभी लोग नज़र गड़ा के बैठे थे कि किसान आंदोलन के कारण जनता में आक्रोश है, वो बीजेपी को यूपी और उत्तराखंड से बाहर फेंक देगी, लेकिन हुआ उसका जस्ट अपोजिट और बीजेपी फिर से सत्ता में आ गई। तो अब देखो आप विपक्ष की जो जुबान पर किसान आंदोलन का नाम तक नहीं है। तो यही होता है कि जब कोई पार्टी किसी एक बड़े मूव, किसी एक बड़े निर्णय के बाद अगर किसी दूसरे राज्य में, जो कि आजकल डिजिटल युग है, तुरंत हर किसी को हर एक जानकारी मालूम चल जाती है, तो इस युग में जब कोई पार्टी दूसरे राज्य में जीत जाती है तो उसे इस टाइप से माना जाता है कि हाँ भाई ये इसकी जो पॉलिसी थी उसको जनता ने स्वीकार कर लिया है। और यही कारण है कि बीजेपी त्रिपुरा में किसी भी प्रकार से हारना नहीं चाहती। अगर मान लो जीत जाती है तो उसका ये जो मुख्यमंत्री बदलने का जो पैटर्न है उसको स्वीकार्यता मिलेगी और नो डाउट डेवलपमेंट के लिए तो आज हर किसी पार्टी को काम करना ही पड़ेगा, नहीं तो वैसे ही सत्ता से बेदखल हो जाएगी। That said, the elevation of Mr. Saha, who had not risen through the Sangh Parivar rank, suggest BJP is also changing as its growth. तो यहाँ पर मिस्टर साहा का मुख्यमंत्री बनाया जाना एक प्रकार से ये भी दर्शाता है, क्योंकि मिस्टर साहा कोई संघ परिवार से तो आए नहीं है कि संघ परिवार से धीरे धीरे ऊपर होते होते वो फिर मुख्यमंत्री बने। तो ये एक चीज़ ये भी दिखाता है कि बीजेपी इस पैटर्न को भी बदलना चाहती है कि भाई कोई संघ परिवार से आए तभी उसको मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। इसके पीछे दो परसेप्शन है, एक तो जो विपक्ष के अंदर परसेप्शन है कि भाई संघ परिवार बीजेपी को चला रहा है, तो एक तो ये कम होगा। दूसरा एक और चीज़ हो जाती है कि जो योग्य है या जो अच्छे लोग हैं अगर वो मुख्यमंत्री बनते हैं तो नो डाउट उसमें राज्य को भी फ़ायदा होता है और पार्टी को भी फ़ायदा होता है। जैसे कि आपने हिमंत बिस्वा सरमा को देख लीजिए और यहाँ पर पुष्कर सिंह धामी, जिन्होंने फिर से चुनाव जिताया, सिर्फ छः महीने पहले ही मुख्यमंत्री बने थे और चुनाव जिताकर ले आए, जबकि उनके सामने कई बार सीएम रह चुके हर हरीश सिंह रावत कांग्रेस को लीड कर रहे थे। तो ये चीज़ देखने वाली बात है कि इससे पार्टी क्या कर रही है, ये चेंज कर रही है जो कि भाई अगर आप संघ परिवार से आए हो तभी आप मुख्यमंत्री बन सकते हो, ऐसा नहीं है। आप अगर अच्छा काम कर रहे हो तो भी आप मुख्यमंत्री बन सकते हो। True, there is no let up in Hindutva rhetoric, but it has perhaps become more opportunistic in using leader from other ideological stable. तो यहाँ पर तो यहाँ पर ये हिंदुत्व वाला एजेंडा तो फुलफिल नहीं हो रहा है कि भाई संघ परिवार से आए हों और उनको मुख्यमंत्री बनाया जाए, लेकिन कहीं ना कहीं ये बहुत अपॉर्चुनिस्टिक वाली बात है कि आप दूसरी आइडियोलॉजिकल को लेकर उसको मुख्यमंत्री बना दो। भाई दूसरे पार्टी से आए, जैसे हिमंत बिस्वा सरमा है, वो भी कांग्रेस से आए थे, ये भी कांग्रेस से आए। तो Mister Saha is the fourth person to become BJP CM in north eastern state after crossing over from Congress. तो यहाँ पर ये चौथे मुख्यमंत्री हैं जो कि कांग्रेस से आए और इन्हें मुख्यमंत्री बना दिया गया।
Assam CM Himanta Biswa Sarma one of them. Assam के जो सीएम है आपको मालूम होगा, बहुत ही वाइब्रेंट सीएम है जो कि कांग्रेस से ही आए थे। Is influential actor in BJP scheme of the thing now, और ये एक बहुत ही इन्फ्लुएंशियल है नॉर्थ ईस्ट के अंदर बीजेपी की स्कीम्स को लेकर, तो ये तो हर कोई इनके बारे में जानता ही है। The BJP continue to draft leader from other party leadership position across the country. और यहाँ पर बीजेपी कंटिन्यू क्या कर रही है, लीडर्स को ड्राफ्ट कर रही है, मतलब अपनी पार्टी में शामिल करवा रही है अदर पार्टीज़ की लीडरशिप को, और यहाँ पर लीडरशिप की पोजीशन भी उनको दे रही है। कैसे दे रही है, पश्चिम बंगाल में भी आपने देखा होगा, वो अब मैं एग्जैक्टली नाम नहीं आ रहा वो कौन है जो भी पश्चिम बंगाल असेंबली के अंदर नेता प्रतिपक्ष की भूमिका में है, वो भी कहीं ना कहीं टीएमसी से आए थे और उन्हें यहाँ पर एक महत्वपूर्ण पद दे दिया गया। Ideological agnosticism is nothing to be admired, but it would be good if such crossover lead to a less polarised polity. तो यहाँ पर जो आइडियोलॉजिकल एग्नोस्टिज्म है, मतलब अज्ञेयवाद, अज्ञेयवाद मतलब आप समझ रहे हो ना कि कोई अगर दूसरी, मान लो कोई एक वामपंथी विचारधारा है, कोई एक दक्षिणपंथी विचारधारा है, अब इन दोनों विचारधाराओं, मतलब दक्षिणपंथी विचारधारा वामपंथी विचारधारा को नहीं जानता, वामपंथी विचारधारा दक्षिणपंथी विचारधारा को नहीं जानता। तो इस प्रकार का जो क्रॉसओवर हो रहा है, इस प्रकार के क्रॉसओवर करके जो लीडरशिप दी जा रही है उसमें दोष कहीं नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं इन लोगों को लेस पोलराइज्ड सत्ता पर काम करना चाहिए, ना कि एक पोलराइज्ड सत्ता पर। पोलराइज और नॉन पोलराइज इनका बहुत ही बहुत ही माइन्यूट तरीके से उन्होंने इस चीज़ को यहाँ पर लिख दिया है। इसे मैं भी डिफाइन करना नहीं चाहता, लेकिन आप पोलराइजेशन का फैक्टर समझ गए होंगे कि कैसे धर्म, जाति, संप्रदाय, इन सब चीज़ों के कारण पार्टियाँ पोलराइजेशन करती हैं। मैं इसको अपने एंड से बिल्कुल एक्सप्लेन नहीं करना चाहता, ना उसको पॉइंट बताना चाहता हूँ, वो आप बहुत समझदार हैं। मैंने बस ये बता दिया कि आखिरकार नॉन कम पोलराइज पॉलिटी या कम पोलराइज नीतियों को क्या करें, वो आगे बढ़ा के जाए, जिससे सभी का साथ सबका विकास वाली बात हो। इस छोटे से पॉइंट में इनका राइटर का कहना यही है। There is no evidence of any such trend but Tripura could be start. तो यहाँ पर इनने कहा कि ऐसा कहीं पर भी ये ट्रेंड देखने को नहीं मिला है, लेकिन हो सकता है त्रिपुरा इस चीज़ की स्टार्टिंग करे और आगे आने वाले समय में हमें बीजेपी शासित दूसरे राज्यों में भी ये चीज़ देखने को मिले। तो ये आज का एडिटोरियल था। आई होप आपको ये एडिटोरियल समझ में आया होगा। So thank you for this editorial and thank you for today.